गुड मॉर्निंग जो लोग रेगुलर पढ़ रहे हैं, मेरा ये जितना क्लास है ना, सिर्फ उन्हीं के लिए है जो रेगुलर पढ़ाई कर रहे हैं। चलिए हम लोग आज का क्लास शुरू करते हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन, फरवरी 2021, 2 फरवरी 2021 को विश्व वेटलैंड दिवस के अवसर पर किस देश का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र स्थापित किया गया? तो 2 फरवरी 2021 को विश्व वेटलैंड दिवस के अवसर पर देश का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र स्थापित किया गया। तो ये स्थापित किया गया चेन्नई में। जो लोग जानते हैं वो लोग इस बात को जानते हैं कि जो वेटलैंड होता है ना, उसको पृथ्वी के, पृथ्वी की क्या बोलेंगे उसको, किडनी जैसा स्ट्रक्चर उसको बोला जाता है। वेटलैंड में होता क्या है कि जो पानी होता है ना, वो धीरे धीरे रिस के पृथ्वी के नीचे जाता है। उसकी बहुत सारी खासियत होती है, इस, इसलिए इसके ऊपर जो है ना रामसर कन्वेंशन वगैरह हुआ था। तो इसके बारे में हम लोग वेटलैंड के बारे में हम लोग और भी चीज़ें जानेंगे, लेकिन फ़िलहाल जो न्यूज़ में था वो ये था कि 2 फरवरी 2021 को विश्व वेटलैंड दिवस के अवसर पर देश का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र स्थापित किया गया। कहाँ? तो चेन्नई में। ये पर्यावरण से संबंधित है, पर्यावरण के लिए ये बहुत ज़रूरी है वेटलैंड। दूसरा नंबर क्वेश्चन को देखें, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट EIU द्वारा फरवरी 2021 में जारी डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में भारत का स्थान है। तो भारत का स्थान है तिरपनवा। हम लोग जानते हैं कि भारत जो है ना वर्ल्ड का सबसे बड़ा डेमोक्रेसी है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन उसका जो स्थान है वो बहुत नीचे है। तिरपनवा स्थान बहुत बेकार स्थान हम लोग बोल सकते हैं। और जो टॉप पे है ना वो है नॉर्वे। जाहिर सी बात है नॉर्वे छोटा सा देश है तो वहाँ पे प्रबंधन करना लगभग लगभग ईजी है। फिर नॉर्वे में एक ही जातीय समूह के लोग रहते हैं तो वो भी उनके लिए थोड़ा आसान होता है। और भारत जो है ना काफ़ी बड़ा देश है और यहाँ पर है ना भारत में डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। यही भारत की खासियत है, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, यही भारत की खासियत है। तीसरे नंबर क्वेश्चन को देखें, भारत सरकार ने वन धन विकास योजना के लिए भारत के किस राज्य को मॉडल राज्य घोषित किया है? तो ये किया है मणिपुर को। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है, नॉर्थ ईस्ट स्टेट का राज्य है मणिपुर। लगभग लोग इसको जो तैयारी करते हैं जानते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन की बात ही नहीं है। पांचवा, हम चौथा क्वेश्चन देख रहे हैं, जो मध्य प्रदेश के सीएम हैं वो है अभी है शिवराज सिंह चौहान। उन्होंने होशंगाबाद शहर का नाम बदल के कर दिया है नर्मदापुरम। तो ये अभी चर्चा में है, इसलिए हमने इस क्वेश्चन को भी लिया है। होशंगाबाद जो है ना इसको कर दिया है नर्मदापुरम। किसने किया है? मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने।
पाँचवें पे आते हैं। सोलहवां फिक्की उच्च शिक्षा शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअल प्रारूप में 25 से 27 फरवरी 2021 जो आयोजित किया गया, इसका विषय वस्तु क्या था? इसका विषय वस्तु था उच्च शिक्षा at the rate of twenty thirty rise resilience innovation sustainability enterprise. दोबारा इस क्वेश्चन को देखते हैं कि सोलहवां फिक्की उच्च शिक्षा शिखर सम्मेलन 2021 वर्चुअल प्रारूप में 25 से 27 फरवरी 2021 को जो आयोजित किया गया 2021 यहाँ को लिख देते हैं, कई बार छोटी मोटी भूल हो ही जाती है, है ना, को जो आयोजित किया गया, इसका विषय वस्तु क्या था? इसका विषय वस्तु था उच्च शिक्षा at the rate of twenty thirty rise resilience innovation sustainability enterprise. छठे पे आते हैं, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे, शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया, तो ये मनाया गया एक मार्च को। कोई भेदभाव ना हो इंसान इंसानों के बीच में, इसलिए ये डिस्क्रिमिनेशन डे मनाया जाता है, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे यानी शून्य भेदभाव दिवस। हम लोग जानते हैं कि पूरे वर्ल्ड में जो समस्या है, समस्या के मूल में क्या है, लोगों के बीच जातीय अहंकार लोगों के मन में है। आप देखें इजराइल और फिलिस्तीन का विवाद देख लें, या कहीं और कन्फ्लिक्ट देख लें, या हमारे इंडियन सोसाइटी की समस्याओं को देख लें, तो जो भी प्रॉब्लम है ना, उस प्रॉब्लम में एक मेजर रोल जो है वो कास्टिज्म का है, जातिवाद का है। तो भाई कोई भेदभाव ना हो, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है एक मार्च को। सातवां नंबर क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, सिंधु नेत्र है, तो सिंधु नेत्र है सुरक्षा उपग्रह है। इसको इसको मैंने कई बार लिया है इस क्वेश्चन को। सिंधु नेत्र है ही बहुत ज़्यादा न्यूज़ में ही रहता है ये। तो सिंधु नेत्र है भारत का सुरक्षा उपग्रह। 26 फरवरी 2021 को किस देश ने अपना पारंपरिक लालटेन महोत्सव लैंटर्न फेस्टिवल मनाया? ये मनाया चीन ने। 26 फरवरी 2021 को चीन ने अपना लालटेन दिवस, लालटेन महोत्सव मनाया। नौवां क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के किस चिड़ियाघर का नाम बदलकर बाला साहब ठाकरे अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कर दिया गया है? तो यह है गोरेवाड़ा चिड़ियाघर। गोरेवाड़ा चिड़ियाघर को नाम बदलकर बाला साहब ठाकरे अंतर्राष्ट्रीय प्राणी उद्यान कर दिया गया है। दसवें नंबर पे आए, जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश ये होंगे पंकज मित्तल। ठीक है ना, मित्तल लिख सकते हैं, M I double T A L, या फिर मित्थल भी लिख सकते हैं, कोई ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। पंकज मित्तल, आपको बस समझ में आना चाहिए कि पंकज मित्तल जो है ना, जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं। ग्यारहवें नंबर क्वेश्चन पे आते हैं, चौदह वर्षीय भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर लियोन मेंडोका भारत के किस राज्य से संबंधित हैं? तो यह है गोवा से। लियोन मेंडोका जो कि ग्रैंड मास्टर हैं वो कहाँ से संबंधित है? तो गोवा से संबंधित है। चेस का गेम में, चेस के खेल में ग्रैंड मास्टर होते हैं। चौदह वर्षीय भारत के सड़सठवें ग्रैंड मास्टर लियोन मेंडोका गोवा से हैं।
चंद्रयान थ्री की लॉन्चिंग की जाएगी। तो चंद्रयान थ्री की लॉन्चिंग की जाएगी 2022 में। ये 2022 अगले साल जो आएगा तो चंद्रयान थ्री की लॉन्चिंग कर दी जाएगी। दिसंबर 2020 में भारत सरकार ने झटपट प्रोसेसिंग प्रक्रिया लॉन्च की है आयकर रिटर्न भरने के लिए। ये झटपट प्रोसेसिंग प्रक्रिया है ना, वो आयकर रिटर्न भरने से संबंधित है। ब्रांड फाइनेंस ग्लोबल 500 2021 के अनुसार सबसे मूल्यवान ब्रांड है। सबसे मूल्यवान ब्रांड है वो है एप्पल। एप्पल सबसे मूल्यवान ब्रांड है। जनवरी 2021 में पाँच दिवसीय युद्धाभ्यास डेजर्ट नाइट 21 भारतीय वायुसेना ने संपन्न किया। तो ये संपन्न किया फ्रांस के साथ। जनवरी 2021 में सीबीआई ने किस कंपनी पर भारत के फेसबुक यूजर की पर्सनल इंफॉर्मेशन अवैध रूप से इस्तेमाल करने का आपराधिक मामला दर्ज किया? ये दर्ज किया कैम्ब्रिज एनालिटिका पर। केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला निर्मला सीतारमन ने नवीनतम आर्थिक समीक्षा जारी किया। ये किया 29 जनवरी 2021 को। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया ये जारी किया गया इस बार 29 जनवरी 2021 को। 18 क्वेश्चन, हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष सेना के जवानों को नया नाम दिया गया है। नया नाम हो गया Guardians. Guardians of the Galaxy. Guardians भी सिर्फ बोलेंगे ज़्यादा अच्छा है, गार्जियंस ऑफ द गैलेक्सी नहीं बोलेंगे। हाल ही में अमेरिकी अंतरिक्ष सेना के जवानों को नया नाम दिया गया, तो ये नाम दिया गया है गार्जियंस। वैसे एक ट्रीटी है जिस ट्रीटी के तहत जो है कोई भी हथियार जो है अंतरिक्ष में तैनात करना मना है। 19 नंबर क्वेश्चन पे आते हैं। श्रीलाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य सम्मान 2020 लेखक कथाकार को दिया गया, तो यह है रणेंद्र। श्रीलाल शुक्ल स्मृति इफ्को साहित्य रणेंद्र को दिया गया, जो 2020 का था ना, वो रणेंद्र को दिया गया। ये साहित्यकार हैं रणेंद्र। किस चर्चित कृषि संशोधन विधेयक 2020 पर किसान आंदोलन चर्चा में है? तीन पॉइंट तो है, जैसे कृषि उपज और वाणिज्यिक विधेयक, कृषि सशक्तिकरण एवं संरक्षण कीमत आश्वासन समझौता और कृषि सेवा करार विधेयक, आवश्यक वस्तु संशोधन विधेयक, ये तीन पॉइंट्स हैं। इन तीन पॉइंट्स के बाद जो मेजर चीज़ है ना कि जो कोई भी रिजॉल्व करने का मैकेनिज्म है, उसमें एसडीओ जो होंगे ना वो मेन अधिकारी होंगे जो किसान और किसी कॉरपोरेट के करार में अगर कोई समस्या होती है तो उसको रिजॉल्व करेंगे। अब जाहिर सी बात है किसी कॉरपोरेट घराने से या किसी कॉरपोरेट से अगर किसी आम किसान को समस्या है, वैसे स्थिति में एक एसडीओ किसके फेवर में फैसला लेंगे? जाहिर सी बात है कि किसान अपनी बात ठीक से रख पाएंगे क्योंकि उनका कम्युनिकेशन स्किल उस लेवल का नहीं है, वो सामान्य लोग हैं। और दूसरी बात, इतना प्रेशर कॉरपोरेट ग्रुप क्रिएट कर सकता है एक सरकारी अधिकारी के ऊपर में कि उसको न चाहते हुए भी उसको हर हाल में फैसला कॉरपोरेट लोगों के बीच में ही करना होगा। आप समझ सकते हैं, अगर अंबानी कोई अगर व्यापार करती है वैसे कंडीशंस में उसके अगेंस्ट में कोई अधिकारी जा सकता है। ये लोग बड़े बड़े पॉलिटिकल पार्टीज़ को बहुत ज़्यादा फंडिंग देते हैं। वैसे कंडीशन में कोई भी नियम इनके खिलाफ बनाना जो है ना पॉलिटिकल पार्टीज़ के लिए काफ़ी मुश्किल हो जाता है। बाईसवां पे आते हैं। ऐतिहासिक महत्व के जेलों पर आधारित किस राज्य सरकार ने जेल पर्यटन की शुरुआत की है? ये की है महाराष्ट्र सरकार ने। आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 का मुख्य विषय क्या है? इसका विषय है कोविड नाइन्टीन योद्धा। कोविड नाइन्टीन योद्धा 2020-21 का मुख्य विषय है आर्थिक सर्वेक्षण का। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के लिए निम्न में से कितने बच्चों का चयनित किया गया? तो 32 बच्चों का चयन किया गया है प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 के लिए। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 में विश्व की सबसे शक्तिशाली सेना है, तो सबसे शक्तिशाली है सेना है अमेरिका की। कुछ ऐसी भी रिपोर्ट है जिस रिपोर्ट के अनुसार से चीन विश्व की सबसे शक्तिशाली सेना है, हम लोग उसको भी देखेंगे। अभी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2021 के अनुसार विश्व की सबसे शक्तिशाली सेना है अमेरिका की। किस राज्य सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम कर दिया है? तो ये किया है गुजरात ने। अंतर्राष्ट्रीय प्रवास 2020 के अनुसार भारत के प्रवासियों की सबसे बड़ी आबादी वाला देश है, तो यह है संयुक्त अरब अमीरात। जो यूएई है ना, संयुक्त अरब अमीरात है, उसमें सबसे ज़्यादा भारतीय रहते हैं। बिमस्टेक के नए महासचिव नियुक्त हुए हैं, तो ये नियुक्त हुए हैं तेंजिन लेकफेल। किस पूर्वोत्तर राज्य में भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण में वैनेडियम से के संभावित विशाल भंडार खोजने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है अरुणाचल प्रदेश ने। इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आईएफएफआई के किस देश को कंट्री इन फोकस घोषित किया है? तो ये बांग्लादेश को किया है। बांग्लादेश जो है ना कंट्री इन फोकस जो है वो घोषित किया गया है। थर्टी वन पे आते हैं क्वेश्चन पे। अयोध्या शहर को उच्च कोटि के धार्मिक नगर के रूप में विकसित करने के लिए अयोध्या नगर निगम ने समझौता किया आईआईएम इंदौर के साथ। आईआईएम इंदौर जो है वो अयोध्या शहर को उच्च कोटि के धार्मिक नगर के रूप में विकसित करने में मदद करेगा अयोध्या नगर निगम को। वर्ष 2020 के लिए Nelson Mandela award humanitarian award से सम्मानित किया गया, ये किया गया अशोक सांडिल्य को। अशोक सांडिल्य को वर्ष 2020 के लिए Nelson Mandela award humanitarian award से सम्मानित किया गया। 33 हाल ही में इको फ्रेंडली खादी प्राकृतिक पेंट को लॉन्च किया गया है, तो ये किया गया है के भी आई सी द्वारा, ठीक है ना। के भी आई सी ने प्राकृतिक पेंट इको फ्रेंडली लॉन्च किया है, गोबर वगैरह से ये पेंट जो है वो तैयार किया जाएगा।
किस उद्यमी को ASSOCHAM enterprise of the century पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों दिसंबर 2020 में प्रदान किया गया? रतन टाटा को। रतन टाटा काफ़ी बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन उनको ASSOCHAM enterprise of the century पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों दिसंबर 2020 में प्रदान किया गया। सृष्टि गोस्वामी एक दिन की सीएम बनी है उत्तराखंड की, ये बनी है सृष्टि गोस्वामी। वर्ष 2021 में मनाए गए सम, किस सम्मेलन की थीम था आत्मनिर्भर भारत में योगदान? तो ये प्रवासी भारतीय सम्मेलन 2021। UNEP United Nation Environment Programme ने किस भारतीय को young champions of the earth 2020 पुरस्कार देने की घोषणा की? ये की है विद्युत मोहन को। यूएनईपी यानी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने किस भारतीय को young champions of the earth 2020 पुरस्कार देने की घोषणा की है? ये की है विद्युत मोहन को। विद्युत मोहन को मिलेगा पुरस्कार young champions of the earth 2020 और ये देगा कौन? United Nations environment programme. फरवरी 2021 में ग्यारहवां राष्ट्रीय सांस्कृतिक सांस्कृतिक महोत्सव 2021 संपन्न हुआ पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में फरवरी 2021 में ग्यारहवां राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव 2021 संपन्न हुआ। बासेल स्विट्जरलैंड में संपन्न स्विस ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट 2021 की महिला एकल विजेता हैं। ये महिला एकल विजेता हैं Carolina Marin. Carola Carolina Marin Carolina Marin भी इसको बोल सकते हैं। Carolina Marin Swiss Open badminton tournament 2021 की महिला एकल विजेता हैं। हाल ही में किस राज्य ने विधानसभा में अंठावन वर्षों में पहली बार राष्ट्रगान बजाया? ये बजाया नागालैंड ने। National anthem played in Nagaland assembly for first time in almost six decades. लगभग साठ सालों में अंठावन वर्ष सिक्स डिकेड हो ही गया, एक दशक दस साल का होता है, तो अंठावन साल में जो है ना इन्होंने फर्स्ट बार जो है अपने विधानसभा में राष्ट्रगान को बजाया है। बिट्टू हम लोग देखते हैं एक फिल्म है, बिट्टू लघु फिल्म है। भारतीय लघु फिल्म तिरानवे ऑस्कर पुरस्कार के लिए लाइव एक्शन शॉर्ट फिल्म श्रेणी के तहत शीर्ष दस फिल्मों में सूचीबद्ध किया गया बिट्टू को। फोर्टी टू पे आए। भारत में रहें और भारत में अध्ययन करें कार्यक्रम पहल है। ये पहल है शिक्षा मंत्रालय की। शिक्षा मंत्रालय को ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट बोला जाता था। Study in India stay in India इसकी थीम है। ये किसका है? शिक्षा मंत्रालय का। पहले ministry of human resource development यही था, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट यही है। शिक्षा मंत्रालय अब इसका नाम कर दिया गया है।
दुर्लभ प्रकार का पीला कछुआ पाया गया, तो दुर्लभ प्रकार का जो पीला कछुआ पाया गया वो पाया गया ओडिशा में। नॉर्मली कछुए की ज़्यादा संख्या ना ओडिशा में ही पाई जाती है। ऑलिव रिडले टर्टल को देख लें, सागरमाथा वगैरह एरिया को देख लें, तो इसलिए ये कॉमन है, लेकिन एक बार पढ़ लेने से ज़्यादा अच्छा रहता है। फरवरी 2021 में बीबीसी वर्ल्ड न्यूज़ को प्रतिबंधित कर दिया, ये कर दिया चीन ने। इसको मैंने पिछले बार भी बातों बातों में इसको डिस्कस किया था, लेकिन आज अच्छे से बता देता हूँ कि फरवरी 2021 में बीबीसी वर्ल्ड न्यूज़ को प्रतिबंधित कर दिया है चीन ने। अब बीबीसी वर्ल्ड सर्विस जो है ना वह चाइना में नहीं काम करती है। 45 पर आए, फाइनेंशियल ईयर 2021-22 में केंद्र सरकार का राजकोषीय घाटा जीडीपी के कितने प्रतिशत तक सीमित रखने का लक्ष्य बजट है? तो ये होगा 6.8 परसेंट तक। 46 पे आते हैं। नीति आयोग के नवाचार सूचकांक 2020 इनोवेशन इंडेक्स 2020 में शीर्ष राज्य रहा, शीर्ष राज्य रहा कर्नाटक। 47 निर्यात तैयारी सूचकांक 2020 एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 जारी किया, तो ये जारी किया नीति आयोग ने। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 जारी करता है, कौन जारी करता है? नीति आयोग। नीति आयोग का नाम नीति आयोग किया गया है किसके नाम को बदल के? तो योजना आयोग अब से नीति आयोग हो गया है। भाई नीति का फुल फॉर्म पता है ना, कमेंट बॉक्स में लिखिए उसको। दुनिया का सबसे बड़ा ऊर्जा उत्पादक संपत्ति धारक सोलर पावर एसेट ऑनर बन गया है, तो ये बन गया है अडानी समूह। दुनिया का सबसे बड़ा जो है सोलर पावर एसेट ऑनर बन गया है, वो कौन बन गया है? अडानी समूह। 49 नंबर पे आते हैं। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ आईटीए ने फेडरेशन कप फेडरेशन कप का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो ये कर दिया है Billie Jean King Cup. Billie Jean King Cup जो है ना, अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ ने फेडरेशन कप का नाम बदलकर कर दिया है। 50 पर हम लोग आते हैं। डब्ल्यू एच ओ द्वारा अफ्रीका को पोलियो फ्री घोषित करने के बाद बस दो देश में पोलियो है, तो एक है पाकिस्तान में और दूसरा है अफगानिस्तान में। डब्ल्यू एच ओ ने अफ्रीका को, अफ्रीका के अंदर बावन देश हैं और वहाँ पे गरीबी भी काफ़ी चरम पे होती है, तो उसको जो है ना पोलियो फ्री कर दिया है। और पोलियो फ्री करने के बाद बस दो देशों में पोलियो है, कहाँ कहाँ है? एक है पाकिस्तान में और एक है अफ़गानिस्तान में। चलिए आज का सेशन हम लोग यहीं पे ख़त्म करते हैं। जिन्होंने पढ़ लिया है वो चाहें तो यहीं पे वीडियो को क्विट कर दे, अन्यथा बस मैं हल्की फुल्की बातें करूँगा और इसके बाद इस वीडियो को ख़त्म करूँगा। काम की बातें, पढ़ाई की बातें हो चुकी है, अब मैं दूसरी बातें थोड़ी सी करूँगा। तो देखिए, हुआ ये कि अभी लॉकडाउन का समय है। लॉकडाउन के समय में मैं कुछ काम से अब मैं बाइक से जा रहा था, तो बाइक से जा रहा था तो मैं जल्दी जल्दबाजी में मैंने जूते नहीं पहने, सामान्य सा जो चप्पल था ना उसको पहन लिया था। और जब मैं वापस आ रहा था ना अपना काम को ख़त्म करके, तो वहाँ पर मुझे एक बुज़ुर्ग मिला जो तरबूज बेच रहे थे और उस समय काफ़ी गर्मी भी थी, काफ़ी धूप थी और जो तरबूज बेच रहे थे तो ज़ाहिर सी बात है लॉकडाउन के कारण कोई ख़रीदार ही नहीं था। मैंने उनसे पूछा कि क्या आपके सारे तरबूज बिक जाएँगे? तो बोले नहीं, लेकिन क्या करें, घर में बैठा भी नहीं जाता। दो बेटे हैं, दिल्ली में काम करते थे तो पहले पैसा भेजते थे तो उनके फैमिली यहीं पर है, कंबाइंड है, घर का खर्चा चलता था। लेकिन अब जो है ना, मेरे बेटे भी वहाँ नहीं हैं और वर्ल्ड फैमिली डेज़ था उस दिन, जिस दिन मेरी उससे बातचीत हो रही थी, सैटरडे का दिन यानी परसों का दिन था और जहाँ तक मैं याद करता हूँ कि वर्ल्ड फैमिली डे था। अब मुझे तो मालूम है कि वर्ल्ड फैमिली डे था उस समय, विश्व परिवार दिवस, लेकिन मुझे देख के ये बड़ा झटका लगा कि उन वो इतने बुजुर्ग और वो तरबूज बेच रहे हैं और सोशल सिक्योरिटी के नाम पे कुछ नहीं था उनके पास। सामाजिक सुरक्षा देखें, खाद्य सुरक्षा होनी चाहिए, लेकिन खाद्य सुरक्षा में अपनी कई सारी परेशानी है। हमने उसके ऊपर में पिछले कई क्लासेस में डिस्कस किया है कि जिसके पास भाई राशन कार्ड होना उसको मिल जाना चाहिए अनाज, लेकिन ऐसा है नहीं। आ, सरकार ने राशन कार्ड की अनिवार्यता कर रखी है, जिसके कारण कई लोगों के राशन कार्ड नहीं है, क्योंकि राशन कार्ड बनाने में भी कई बार चढ़ावा देना पड़ता है, कुछ पैसा देना पड़ता है। और फिर कई परिवार हैं जो राशन कार्ड का इस्तेमाल गाँव में भी नहीं करते, इसी में वो बुजुर्ग भी थे, तो उनकी माली हालत काफ़ी ख़राब थी, क्योंकि उनके बेटे जो दिल्ली में थे अब पैसा नहीं भेज पा रहे थे। एक साल से वो घर पे ही थे, तो उनको मन लायक काम भी नहीं मिला, तो जैसे तैसे उनका परिवार चल रहा था। उनके पोते भी स्कूल नहीं जा रहे थे, स्कूल जाहिर सी बात है स्कूल तो बंद ही है, और ऑनलाइन क्लास की सुविधा भी उनके पोतों को नहीं उपलब्ध थी, यानी मोबाइल भी नहीं उपलब्ध है, तो वो पढ़ाई भी नहीं कर पा रहे हैं। ये सब जानने के बाद जो है ना, मेरी स्थिति एकदम ऐसी हो गई कि भाई ज़मीन के नीचे से पाँव खिसक जाए। फिर मेरा ध्यान उनके पैर की तरफ गया तो वो नंगे पैर थे और पैर बुरी तरह से फट रखे थे। मुझे लगा कि भाई जीवन में बाकी सब चीज़ें भी तो कर लूँगा, ये इतने बुज़ुर्ग हैं, शायद दो साल तीन साल भी शायद ही जी पाएँ, और इस उम्र में ये इतना मेहनत का काम इतना धूप में कर रहे हैं, इससे तो बहुत ट्रबल है। पानी भी जहाँ तहाँ का ही पियेंगे, और हम हैं जो एक आर ओ वाटर से कम का पानी नहीं पीते। मैंने अपना चप्पल उतार के और उनको हाथ जोड़ के बोला कि प्लीज़, आज वर्ल्ड फैमिली डे है, परिवार दिवस है, आज से मैं आप मेरे बाबूजी के तरह हैं, मेरे पास कुछ है नहीं, तो आप ये चप्पल को पकड़िए। बहुत मुश्किल से मैंने उनको मनवाया और अपने दोनों चप्पल उनको भेंट किए। मेरे चप्पल उतने भी बुरे नहीं थे, बाटा का था और अच्छा चल सकता था, लेकिन मैंने उनको भेंट किया। और दूसरा, मैंने उनसे तरबूज खरीदे ज़बरदस्ती ज़्यादा पैसे दे करके कि नहीं नहीं ये तरबूज भी मुझे दे दीजिए, जो तरबूज के पैसे लेने को रेडी नहीं थे। मैंने हाथ जोड़ के उनको बोला कि नहीं आप, मैं चाहे तरबूज भी दे दिए, तो दो तरबूज भी मैं लेकर के आया जो मेरे लिए उस समय उतने ज़रूरी नहीं थे। ये घटना हुई।
अगर ये और लोगों को फैमिली में पता चले तो लोग थोड़ा गुस्सा भी करेंगे कि भाई चप्पल क्यों दे के आ गया, ठीक है। तो ये कॉमन सा चीज़ था, इतना इम्पैथी तो हमारे अंदर होना ही चाहिए। सिंपैथी और इम्पैथी नहीं है तो इंसान इंसान नहीं है। चलिए आज का वीडियो मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। अगर आज की क्लास अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करिए, अच्छी नहीं लगी हो तो डिसलाइक कर दीजिए। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो इसको शेयर भी कर सकते हैं, अपने नज़दीकी लोगों में इसको शेयर कर सकते हैं। और बस आज के लिए इतना ही। रोज़ पढ़िए, रेगुलर पढ़िए, पढ़ाई का कोई तोड़ नहीं है। और जहाँ मौका मिले आसपास के लोगों को पढ़ाइए। ऑनलाइन भी आप पढ़ा सकते हैं। ऑनलाइन कैसे मैं पढ़ाता हूँ इसके ऊपर मैं कभी सेपरेट वीडियो बनाऊँगा, क्योंकि पढ़ाने में, वैसे ऑनलाइन पढ़ाने में ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा डेडिकेशन की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि रोज़ क्लास को लेके आना, रेगुलर वे में क्लास तैयार करना, ये सब काफ़ी मेहनत का काम है। चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।